जल्दी से बता दें, बहुत ही सिंपल सा कोशन है, एक बार में यह आंसर आना चाहिए, जल्दी से सिंबल्स को इंटरचेंज करके बताओगी क्या आंसर आएगा, एकदम बोली की स्प्रेट से आंसर आना चाहिए भाई, एटी रेट का अर्थ क्या है, मल्टिप्लाइब बाई टू, प्लस नो सो, डिवाइड बाई दस, माइनस पचास, नब्वे मैं से पचास जाएगा तो चालिस, और यह हो गया तीस, तीस प्लस चालिस बरावर आगया सत्तर, बी ओप्शन इस दी करेक्ट आनस, नेक्स कोशिन यह रहा, बनाईए, बहुत बढ़ी अला जवाब शानदार आनसर भी आ गया भाई, अरे पोल का इतना टाइम है क्या, पंद्रा से किन है क्या, तुम्हारे पास, पांस सेकंड का तो कोशन नहीं है, पोल लेकर जबरदस्टी टाइम विस कर लो, यह ले लो पोल, है इतना तो टाइम है नहीं होता, एक्जाम में डिचान करने माला तो जल्दी तुरंत प्रवाव से करके आगे निकल लेता है, यह दrain कि ऐ, माइनस वन हो रहा है, यह प्लस थ्री हो रहा है, फिर माइनस वन हो रहा है यह प्लस त्री हो रहा है तो साब सब दिख रहा है माइनस वन प्लस त्री वाला लोजिक चल रहा है तो माइनस वन करोगे तो क्या आजाएगा ओ प्लस थ्री करोगे तो ओ फिर minus 1 करोगे तो L plus 3 करोगे तो U के बाद VWX फिर minus 1 करोगे तो S plus 3 करोगे तो J तोkennt Tablo LX S Bum P option is the correct answer चलिए Expert जल्दी से करके बताई का आइ बनाय दोस्तो ओर मैंन अर टेड़ नो मैंन इस बार्ड Okay बार मैंन अर एनिमल नुमेन इजब जै अन вмeन अरिनिमल नुमेन इस बर्ड झाल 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 पता ही जल्दी से बता ही 11, 12, 13, 14, 15, 16 कितने लेटर हैं? 16 लेटर तो दोस्तों 16 लेटर में किस-किस का भाव होगा? जल्दी से बता हो फटा-फट से सर्व 16 में डिवाइड होगा 2 का, 16 में डिवाइड होगा 4 का 16 में डिवाइड होगा 8 का तो M&O 3 तरीके के अगर लेटर मनोपी चार तरीके के लेटर दिखाई दे रहे हैं तो मिनीमम पेर भी चार का बनाएंगा कि यह देखिए मनोपी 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 तो यह बन जाएगा कि ओपी एम कि यह बन जाएगा ओपी एम कि ओपी एम एंड क्या बन जाएगा ओपी एम एंड क्या बन जाएगा ओपी एम एंड क्या बन जाएगा भाई ओपी एम एन ओपी एम एन बन जाएगा यह बन जाएगा हमारे पास ओपी एमन यह रोंग यह रोंग यह रोंग यह रोंग कि अच्छा 21 सत्यान में किसका होता है क्या याद है कि आपको क्यूब आप पता है क्यूब पीूब मैं गारंटी के साथ बोल सकतो हो नाइंटी परसेंट लोगों क्यूब भी पता नहीं होगा कि 21 सت्यान में है किसका जी हां 13 का क्यूब है बिलकुल सही जवाब कूछ बच्चों ने बिलकुल सही जवाब दिया तेरा का क्यूब है 21 सत्यान में और आपको पता है यह 12 166 भी क्यूब है आपको पता है तेरा में अगर आप 10 जोड़ दो तो 23 का क्यूब 23 का क्यूब है 12 166 तो ऐसे ही साथ का क्यूब है 343 तो यहाँ पे 10 आप अगर कर देते हैं तो यह हो जाएगा 17 का क्यूब और 17 का क्यूब होता है 913 और अगर मैं तो किराओं कि अगर नहीं भी पता था तो 10 तो पता होना चाहिए कि 729 तो यह तो पता सब कोई होता है कि यह तो साथ का क्यूब है यह किसी का क्यूब नहीं यह 10 का क्यूब तो भएब साथ गाए 1413 चलिए चलिए यह डू फास्ट झाल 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 यह देखी क्या चल रहा है यहां पर प्लस दो का स्कॉयर प्लस चार का स्कॉयर प्लस छे का स्कॉयर प्लस आठ का स्कॉयर यानि कि 64 साथ और चार ग्यारा का एक हासिल का एक छे दुनी बारा और एक तेरा का एक हासिल का एक तो यह हो गया 331 स्कॉयर की टर्म में चल रहा है चलिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट का इस बहुत ही इंपोर्टेंट कोशन है यह अभी आपके लेटेस्ट में ही तो आप लोग अगर दोस्तों के अंदर ही आया था यह कोशन झाल झाल बता हो भाई ग्यारा प्लेस पाई ग्यारा प्लेस पाँच प्लेस तीन ग्यारा और आट उन्निस उन्निस का स्कॉयर तीन स्वेक्सट सत्रा प्लेस तीन प्लेस साथ कितना हो गया 27 27 का स्कॉयर 729 आट प्लेस पंदरा प्लेस एक्स कितना होना चाहिए बताओ जल्दी से बताइए ये मेरे इसाफ से तो 35 होना चाहिए कि आपके इसाफ से भी 35 होना चाहिए क्योंकि 35 का स्कॉयर ही होता है बारा सु पैंतिस तो सही है पंदरा और आट तेईस तो यहां से आ जाएगा बारा तो यह B option is the correct answer तो दोस्तों आप लोग जितना जल्दी हो सकें स्कॉयर और क्यूप तो कम से कम याद करी लें ठीक है चलिए जल्दी से बताइए पास सेकेंड के अंदर जवाब दे सकते हैं आप इस कोशन का बताइए क्या अंसर बनेगा 1 2 3 4 5 6 7 8 कितना हो जाएगा 8 दूनी कितना हो गया 16 हो गया तो ऐसे यह भी ट्रैंगल बन रहे हैं आज से मिलकर फिल से कितना हो गया 16 तो 16 दूनी कितना हो जाएगा 32 जल्दी से थमसब कर देंगे भाई डू फास्ट यह वाला शेप आपको कहां पर दिखाई दे रहा है कितना है कहां पर दिखाई देगा ये शेब चलो नेक्स्ट अगला कोशन चार संखें दी गई है जिसमें से तीन किसी प्रकार से एक समान है तता 1 भिन्न है तो आपको ग्याद करना है कि वहाँ कौन सी ये जो भिन्न है देखिए मुझे तो डाइरेक ये दिख रहा है कि ये स्कॉायर है 14 का स्कॉयर क्या कहते हूं भाई ये 14 का स्कॉयर है क्या कहते हूं चलिएगा नेक्स्ट बताइए कौन सी सम्मधित नहीं है बहुत बढ़ी है लाजवाब देखेगा e प्लस c पांच प्लस 3 हो रहा है आठ आठ में से एक चला जाएगा तो आएगा साथ, साथ पे आता है जी पिर ऐसे इसको देखना h प्लस f 8 प्लस 6, 14 14 माइनस एक हो जाएगा 13 तो भाई 13 पे आता है m, ये भी सही है ये भी सही है, ये भी सही है अब इसको देख लो k प्लस i i नहीं है, आजाना तक है, ये l होगा फिर चलो ठीक है k प्लस i ही ले ले लेते चलो कि ग्यारा प्लस नो एक्वल टू बीस ग्यारा प्लस नो इक्वल टू बीस पे तो टी यह आता है क्यों क्या आना चाहिए आपके इसाब से माइनस वन भी तो करना होगा आपको माइनस वन करेंगे तो ऐसा आना चाहिए पर यहां पर टी दे रखा समझ में आगई बात चलीगा नेक्स अगला कुशन फटापट से करके बताईए इसको यू आता है 21 पर एफ आता है छे पर एच आता है आट पर सी आता है तीन पर तो यहां पर देखिए पंदरा पर क्या आएगा ओ अगर यह अलग-अलग हैं तो अलग-अलग भी कर सकते हैं अगर मान लीजे पंदरा नहीं है सिंगल ही है तो यह बनेगा ए ए यह तो नहीं बनेगा ए वाला तो नहीं बनेगा ओ वाला ही चेक करते हैं पंदरा पर आता है ओ पिर बी दो पे आएगा बी पिर तीन पे आएगा सी पिर छे पे आएगा एफ यह बनेगा ओ बी सी है चलिए नेक्स्ट अगला देखिए अगला क्या बनेगा देखो भाई और बनेगा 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 से नेक्स नेड़ा हुआ dzięki क्या ओर झाल झाल नहीं आया समझ में 25 पंजे कितना होता है 25 पंजे कितना होता है 125 125 माइनस 5 कितना हो गया 120 123 कितना होता है 161 माइनस 7 इतना हो गया 154 ऐसे इसको देखो x इंटू 13 माइनस 13 इक्वल टू 56 तो 13x इक्वल टू आगया 169 तो x की वेल्यू यहां पर तो आभी 13 ही जाएगी अगला कुछन दोस्तों बड़ापट से बताइएगा a सिक्षन पसंद करने वाले a वो लोग है जिनको सिक्षन पसंद है ठीक है जिनको टीचिंग पसंद है b वो है जिनको कुकिंग पसंद है और c वो है जिनको खेलना पसंद है तो वो बोल रहा है कि केवल सिक्षन और खेलना पसंद करने वाले वेक्ति लेकिन खाना बनाना न पसंद करने वाले वेक्ति कौन से कुकिंग वाले अटादो केवल खेलना केवल वर्ड यूज हुआ है यहां पर केवल टीचिंग करते हुए खेलना तो 100% तो यह यह ना केवल टीचिंग करते हुए खेलना पसंद करने वाले अच्छा उसने बोले तो केवल सिक्षन तथा खेलना ओके ओके दोनों का कॉमन अड़ जाएगा स्रिफ कौन-कौन सा आएगा यह दोनों आएंगे एक यह आएगा और एक यह आएगा कि यहांचे देखो तो केवल सिक्षन तथा खेलना पसंद करने वाले वेक्ति लेकिन खाना नहीं बना रहे हूं केवल खेलना और सिक्षन पसंद करने वाले वेक्ति जो खाना नहीं बना रहे हूं ठीक है जो खाना नहीं बना रहे हूं तो केवल खेलना सिक्षन पसंद करने वाले वेक्ति जो ख प्रोटी वन होगे चलिए क्या बनेगा तीन का क्यू प्लस तीन थीज पाच का क्यू प्लस पाच एक्स साथ का क्यू प्लस साथ तीन सो पचास नो का क्यू प्लस नो साथ सो अड़ीज चलिए ना नेक्स कोशन बहुत बढ़िया लाजवाब चलिए बताइए इसके अंदर क्या बनेगा अगर डेली बेसिस पर दोस्तों आप लोग एक मॉक टेस भी अगर मेरे साथ में रेगुलर अगर आप प्रेक्स करते रहेंगा तो आपकी इतनी शांदार स्पिड हो जाएगी दोस्तों आपको कम से कम इतना तो पता लग जाएगा कि हाँ यार एक्जाम के आए वे कोशन्स आप कर पा रहे हो यह देखी यह देखी यह देखी यह देखी यह देखी यह क्छ यह क्वाएः अ सूसंथ नीजेन देखिए इन दोनों को जूड़ने पर 10 हाजएगा है न दोनों को जूड़ने he इन दोनों को जोड़ने पर यो 17 और सत्रा आ जाएगा तो इन दोनों को जोड़ने पर 12 और 17 है ट् Raw LIN लाग ऑज जाएगा 29ड विल्कुल सही है है के लिए दोस्तों बड़ावड से बताएं सका क्या बनने मारा दोस्तों बहुत बढ़ी अला जवाब शानदर चलिए बता दीचे जल्दी से यह अमने यहां पर ब्लॉक कर दिया है इसको इधर इसको कर दिया हमने देखना अब कंपेर करों कि यह इधर बनेगा यह इन बने झील यह रॉंग यह रॉंग इसको देखें आप यह रॉंग वी ओप्शन इसदी करेक्ट आशा मुक्खे बाजी जो होतीय बॉक्सिंग जो होती यह वह रिंग में लड़ी जाती है दोस्तों तो रेस जो होती है रेस कहां पर दोड़ें रेस के लिए क्या होता है आप लोग जानते हैं कि रेस कंप्लीट करने के लिए क्या होता है ट्रेक प्लस टू प्लस टू यह नहीं मनेगा ऐसे प्रश्ण वाचक वाले इस्थान की जगह क्या आएगा यह आपसे पूछा जा रहा है प्रश्ण वाचक वाले इस्थान की जगह पर क्या आएगा यहां पर प्लस टू यहां पर प्लस टू पर यहां पर देखें हैं तो माइनस वन यहां भी हो रहा है माइनस वन यहां पर हो रहा है प्लस टू प्लस टू प्लस टू प्लस टू यहां पर हो रहा है माइनस वन यहां भी करेंगे माइनस वन तो यह आगया G option is the correct answer दी गई आकरती में कितने घन है यह 6 यह 4 भाई इधर तो देखें अगर आप तो 3, 3, 6 है इधर 6 है इधर 6 है और इधर 4 है तो total घन कितने होंगे यह घनाब जेसी आकरती है पर इसके अंदर बन गन रहे है तो आप आयतन किसका निकालोगे मुझे तो यह बताओ भाई इस घनाब की एक भुजा पर 4 बन रहे हैं एक पर 6 और एक पर 6 तो आप आयतन किसका निकालोगे भाई घन का निकालोगे या घनाप का निकालोगे बिल्कुल सख हमस्ति जarted Kelvin एक घनाप ये बहुत बड़ा लेकिन उसको छोटे-चोटे पार्ट में डिवाइड किया हूँ है छोटे छोटे घनों में विभाजित किया हूँ है तो आयतन हमेशा बड़े वाले का निकलता है ठीक है यानि लंबाई चोड़ाई इंटू उचाई लंबाई है छे चोड़ाई है चार और उचाई है छे 36 इंटू 4 हो गया 144 मज़ा आ गया भाई चलिए नेक्स अगला कुशन पड़ा पड़ से बता दीजे जल्दी से क्या अंसर आएगा बताएए प्लस चार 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 प्लस तीन प्लस सिक्स यहां भी हो रहा है प्लस चार पिर इधर देखो सी के बाद डी ए एफ जी प्लस चार प्लस छे प्लस टू यहां भी हो रहा है प्लस चार तो यह लगी चल रहा है भाई तो कौन सा वाला लगे है यह वाला लगे है ल के इसको बनेगे फड़ा पर से चल्दी से बताएं ही क्या आंसर बनेगा कॉर्णर से स्टार्ट होगा तो कॉर्णर से स्टार्ट होने वालो तो यह यह एक और तो कोई ही नहीं वैसे भी एक्स वाय की बहने वाय एम की पुत्री है वाय किसकी पुत्री है एम की पुत्री एम पी की माता है एम पी की माता है पी वाय का भाई है टी एक्स की माता का भाई है टी एक्स की माता का भाई है टी-एक्स की माता का भाई है तो टी-एम से किस प्रकार से सम्मधिते हैं टी-एम का भाई हो जाएगा टी-एम का क्या हो गया भाई चलो इस कोशन को करके बताओ पटापट से बंड़ा हो से करें टी-एम का बाई हो से प्रिकोंग से करेंगारिया की झाल हुआ आट हैं टी-एम का भाई पर जाले हैं विडवा हैा कि यह सत्रा है कि यह तेज यह तेज यह यह और है तरेपन यहां काम को पता नहीं है भाई यहां हो रहा है प्लस 6 तो देखिए सिरीज बन सकती है अगर यहां पर प्लस 8 प्लस 10 प्लस 12 वाला अगर सीक्वेंस चल रहा है तो 23 और 8 दोस्तों आप लोग जानते हैं कि यह हो जाएंगे 31 31 और 10 यहां हो जाएगा 41 तो यह हो जाएगा 6 और 8 86 option के अंदर भी और हमारा answer भी मज़ा आगया कि नहीं आगये दोस्तों फटाफट से थमसे करके बता दू चलो यूटूब पर क्लास होने वाली है बहुत ही भैतरीन क्लास होने वाली है छे बजे वाली क्लास हम वहां पर मिलने वाले बागी के next सेट हम लोग 25 कोशन का एक सेट हमने कर लिया अब अगला से दोस्तों आपको मिल जाए तो सभी के सभी सब्सक्रिप्शन आप लोग ले सकते हैं इस रेफरल कोड के माधियम से डी डी डवली पी यूवन जिरो दी पूटें को लागर बाए टेक्केर लभी और एव नाइस दे बाए